Brought to you by Tecno Spark 20 series smartphones.
एक vivek thakur चुनाव नहीं लड़ रहा है, इतने vivek thakur यहाँ पर आपको दिख रहे हैं जो कि सब जगह घूम रहे हैं और इसी के चलते यहाँ पर जो है भारतीय जनता पार्टी की प्रचंड जीत होने जा रही है। एक से अभ्यस्त होता नहीं है कि एक परिवर्तन आता है, तो ये संजोग जरूर रहा है नवादा के साथ।
तब तक दूसरा आ जाता है। 2 साल बचा हुआ है Rajya Sabha में, फिर भी आप लोकसभा में फिर दोबारा आपका, आपका कोई आपकी इच्छा?
जी, तो पार्टी का निर्णय है, पार्टी निर्णय है। हम लोग तो 30 साल से पार्टी के कार्यकर्ता हैं।
हमारे साथ vivek thakur हैं, नवादा लोकसभा क्षेत्र से बीजेपी के उम्मीदवार, इनसे बात करते हैं। अ, विवेक जी, ये बताइए कि एक तो, अ, चुनाव 19 अप्रैल को है, 28 को, अ, 26 को आपको पता चला कि आप यहाँ से चुनाव लड़ने वाले हैं, कम समय नहीं है ये?
नहीं, निश्चित रूप से पहले चरण का चुनाव है और अभी तो 2 तारीख को जाके प्रक्रिया संपन्न हुआ है कि नामांकन वापसी खत्म हुआ है। 17 को प्रचार भी, अ, खत्म हो जाएगा और उस दिन रामनवमी भी है। तो निश्चित रूप से प्रचार के लिए जितना समय चाहिए उस हिसाब से कम है। लेकिन एक बात मैं आपके माध्यम से बताना चाहूँगा कि नवादा की जनता की जो आस्था है प्रधानमंत्री मोदी में और जो विश्वास है वो इतना व्याप्त है कि माहौल का निर्माण इस प्रकार से हो रहा है कि लोग का मन पहले से ही बंधा हुआ था, अब वह मुखर हो चुका है, क्योंकि एक vivek thakur चुनाव नहीं लड़ रहा है, इतने vivek thakur यहाँ पर आपको दिख रहे हैं जो कि सब जगह घूम रहे हैं और इसी के चलते यहाँ पर जो है भारतीय जनता पार्टी की प्रचंड जीत होने जा रही है।
पहले से आपने ये मन बनाया था कि नवादा से लड़ेंगे या अचानक आपको पार्टी ने यहाँ पर भेज दिया कि आप यहाँ चुनाव लड़ेंगे?
पार्टी निर्णय करती है। नवादा आना जाना विभिन्न कार्यक्रमों के चलते मेरा दशकों से रहा है और नवादा एक गृह क्षेत्र जैसा लगाव रहा है यहाँ के लोगों के लिए। वो जब भी आते थे किसी काम के लिए तो हमेशा जो है दरवाज़ा खुला पाए। और संजोग ऐसा हुआ कि ये हमारी विचार परिवार का ये लगभग 1960 से यह सीट रहा है और जब जनसंघ काल का सीट हुआ करता था तब से लेते हुए, जब आरक्षित था तब भी और जब अनारक्षित हुआ तब भी। संजोग ऐसा होता है कि गठबंधन राजनीति की कुछ मजबूरियां होती है। पिछले लोकसभा चुनाव में पहली बार यह हमारे गठबंधन को ये सीट चली गई थी, जो इस बार पुनः वापस हुआ है। तो जो वापसी हुई है वो नवादा की जनता में एक हर्ष का विषय है, क्योंकि वो आदी हैं फूल छाप पर। नवादा के रोम रोम में फूल है।
लेकिन एक चीज़ ये भी देखने में आ रहा है पिछले 3 चुनाव से, अब देखिए हर बार नया उम्मीदवार, तो जनता को कई जगह तो बार बार एक ही उम्मीदवार रहने से परेशानी है। यहाँ की जनता को आपको क्या लगता है कि नए, नया चेहरा आने से उनको मतलब खुशी होती है या लगता है कि
देखिए, नहीं, ये नहीं, दोनों चीज, दो बात है। जो बात आप प्रश्न बोले वो एक जरूर लगता है लोग को, अस्वाभाविक है लगना भी, क्योंकि आदमी एक से अभ्यस्त होता नहीं है कि एक परिवर्तन आता है।
तब तक दूसरा आ जाता है?
तो ये संजोग जरूर रहा है नवादा के साथ, और ये लोगों के मन में ये जरूर एक स्थिति रहती है कि अब अगले बार क्या। लेकिन एक बात आपको बता दें कि नवादा आकांक्षी जिला में से आता है, एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट, तो पिछड़ा है। और संजोग ऐसा है कि महत्वपूर्ण ऐसा कि बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री की जो जन्मस्थली है वो भी इस लोकसभा में, और बिहार का इतिहास विकास का उसी कालखंड का लिखाता है जब प्रथम मुख्यमंत्री बाबू श्री कृष्ण सिंह का कार्यकाल था। उसके बाद से नवादा में एक कहीं ना कहीं विकास के पूरे मुख्यधारा से अलग हट गया, और आज एक भी ये ये और शेखपुरा दोनों एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट। तो 28 तारीख को मैंने सिर्फ नामांकन नहीं किया, 28 तारीख को नामांकन के साथ एक संकल्प के साथ किया एक नए नवादा का, क्योंकि जब प्रधानमंत्री ने एक संकल्प लिया है कि आज़ादी के 100 साल के होते ही अठारह सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस में अगर भारत की संज्ञा हम लोग विकसित भारत की नहीं दे पाए तो क्या सार्थकता है इतने दिन का पूरे चीज़ का। तो जब उस संकल्प को वो साथ सिद्ध करने निकले हैं तो हमने भी 28 को एक संकल्प लिया है कि विकसित भारत के साथ विकसित नवादा का संकल्प है।
तो ना, जीत के प्रति कितना आश्वस्त है आप, क्या लगता है आपके जो विरोधी जो हैं, जो, जो आरजेडी के उम्मीदवार हुए, चाहे एक निर्दलीय उम्मीदवार भी बड़े यहाँ के जो राजनीतिक परिवार से आते हैं, कितना चुनौती पाते हैं?
अब ये तो ये लो, अब तो ये जनता यहाँ की बताएगी आपको। देखिए, ऐसा है कि नवादा की जनता को एक ही चीज़ चाहिए, विकास। और किसी न किसी कारण से एक ऐसा भी एक कालखंड रहा है नवादा का कि माफियाओं के बीच में यहाँ के सामाजिक जिंदगी फंस गई, और इस बार पहली बार नवादा की जनता जो है मन बना रहा है विकास के रास्ता में और सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ने के।
नहीं तो तीन बार से तो आप ही लोग जीत रहे हैं।
नहीं तो ये सही बात है, ये ये सही बात है, लेकिन लेकिन नहीं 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 दस साल में मोदी राज में फिर भी बहुत काम हुआ है।
2009 में भोला सिंह जीते, फिर गिरिराज सिंह जीते, तो उन लोगों ने विकास नहीं किया, इसका मतलब
नवादा की पुरानी स्थिति और आज को आप देखेंगे तो बहुत फर्क है, लेकिन खाई इतना बड़ा है कि उसको भरने के लिए विशेष ताकत की जरूरत है। इसलिए संकल्प लेना ही है कि एस्पिरेशनल और आकांक्षी जिलाओं से इसको बाहर निकाला जाए तो चौमुखी विकास इसका करना पड़ेगा। एक रोड बन जाने से सिर्फ कुछ नहीं होगा, एक हाईवे पास करने से नहीं होगा, विभिन्न पहलुओं पे काम करना पड़ेगा, शिक्षा पे अलग काम करना पड़ेगा।
जीतने के बाद अब रहेंगे दोबारा?
देखिए, हम लोग तो आपको पता है सुजीत जी कि बिहार के पांच स्थायी पता में से एक, तो ना फ़ोन बदलता है ना घर का पता बदलता है, हो गए दशक ऐसे। तो इसलिए नवादा की जनता को यही उम्मीद है, विकास का भी उम्मीद है मेरे आने से और स्थायित्व का भी उम्मीद।
अच्छा, आपका 2 साल बचा हुआ है Rajya Sabha में, फिर भी आप लोकसभा में कूद गए।
जी, ये तो पार्टी का निर्णय है, पार्टी निर्णय है।
आपका, आपका कोई आपकी इच्छा?
हम लोग तो 30 साल से पार्टी के कार्यकर्ता हैं, महानगर स्तर से जिंदगी में काम शुरू किए, घस घस के यहाँ पहुंचे हैं, संगठन से लेके सदन तक। जो पार्टी का निर्णय होता है वही स्वीकार होता है। चुनाव है देश में, कहीं भी पार्टी का आदेश हो जाता है, उसी दिन झोला उठाते हैं, चल देते हैं उस राज्य में। तो पार्टी ने ये तय किया कि आपको जाना है नवादा, और नवादा की जिम्मेवारी विकास की नई गाथा अब प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व संरक्षण में अब आपको लिखना है। तो एक दूत के जैसा मुझे यहाँ भेजा गया और मैं आया।
आपके पिता सीपी ठाकुर जी आएंगे प्रचार में?
देखिए, उम्र बहुत हो गई है और बहुत लंबा सामाजिक जिंदगी रहा और नवादा क्षेत्र के लाखों लोग उनसे जुड़े हुए हैं। तो हर गांव में मैं जाता हूं, लोग कहते हैं उनको खोज रहे हैं लोग। अब देखिए, नहीं नहीं, अरे देखिए ऐसा है कि उनका एक सामाजिक जिंदगी का कालखंड बहुत लंबा रहा है, बहुत लंबा रहा।
आपसे ज़्यादा उन्हीं को खोज रहे हैं क्या? हाँ, डॉक्टर, समाज सेवा के हैसियत
समाज सेवा के हैसियत से और राजनीतिज्ञ प्लस समाज सेवी दोनों का उनका वो रोल जो है वो निरंतर अंतिम तक चलता रहा जब तक कि वो ये रहे। आज भी 10 मरीज वो देखते ही हैं। तो एक व्यक्तिगत लगाव है, विषयों को भी लेके लगाव रहा है। तो अब देखिए आने वाले समय में जो बचा समय है, अगर मौका लगेगा तो हो सकता है कि आए।
जीत के प्रति कितने आश्वस्त हैं, कितना प्रतिशत?
देखिए, नवादा मोदीमय है, कोई जात कोई वर्ग ऐसा नहीं है जिसकी आस्था बड़ी स्पष्ट नहीं है प्रधानमंत्री मोदी के प्रति। और उसका बड़ा सीधा कारण है, गरीबी हटाओ का नारा तो आज़ादी के बाद बहुत चला, लेकिन पहली बार गरीब के पास उसकी योजना डायरेक्ट पहुंची है बिना बिचौलिए के, और ये उनको संतुष्टि देता है कि उस योजना पे उनका हक स्थापित हो गया।
ले, लेकिन एक बात तो देखने में आ रही है कि आपको पता चलता है कि अमित शाह के आप काफ़ी करीबी हैं, प्रधानमंत्री भी परसों आ रहे हैं, क्या तैयारी है उनके रैली की?
नहीं, प्रधानमंत्री जी का तो, अ, आभार है कि नवादा को उन्होंने अपने प्राथमिकता में डाल दिया है और अ, परसों जो आ रहे हैं वो उस दिन का देश का अपना पहला मीटिंग नवादा से आरंभ कर रहे हैं। ये उनका विशेष स्नेह बताता है कि नवादा से आरंभ करेंगे और उसी दिन विकसित भारत और विकसित नवादा का संकल्प सिद्धि का रास्ता पकड़ेगा।
चलिए, आपने हमसे बातचीत की, इसके लिए धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सुजीत जी।